हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Zee Entertainment Enterprises Limited की। आज शेयर में लगभग 32% की गिरावट हुई है। क्या ये एक अपॉर्चुनिटी है खरीदने की या इसे यहाँ पर बेचना ही सही रहेगा? ठीक है, मैं अपना ओपिनियन देता हुआ नजर आऊंगा, बट याद रखिए बाइंग सेलिंग का इससे कोई रिलेशन नहीं है, तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही चीज़ों को यहाँ पर देखना है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे, बट उससे पहले सबसे पहले आप सभी को अयोध्या राम मंदिर बनने की बहुत बहुत बधाइयाँ। ठीक है, एक अच्छा काम होता हुआ नजर आया है। दूसरी बात, हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, तो देखिए I am Smallcap Investor, इस तरीके के हम वीडियोस लाते रहते हैं। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जितना हो सके सीखने की कोशिश करेगा। जितना सीखेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। सीखने के लिए वीडियोस आपके सामने बनाई जाती है, ये वीडियोस आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, और आप हमारे एक्यूरेसी भी देख सकते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पर काम करते हुए नजर आते हैं, कि वीडियोस बनाते हैं और यहाँ पर कुछ टाइम बाद ही उसके रिटर्न भी देखते हैं। ओके, और आपको सीखना है इसी तरीके से तो यहाँ पर आप double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर सकते हैं। और हमारा basics to advance technical research fundamental कब लेना है, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, शेयर क्यों भागते हैं, क्यों गिरते हैं, वो सारा आपको जवाब मिलेगा। पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है, फ्री यहाँ पर फोर कंप्लीट कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ मिलता हुआ नजर आएगा। पच्चीस हज़ार रुपये आपको महंगे लग रहे होंगे, बट आप जब बात करेंगे ना तो आपको एक महंगे नहीं लगेंगे, बड़े सस्ते लगेंगे। दूसरी बात, एक बार कोर्स कर लोगे उसके बाद यहाँ पर एक साल की आप मेरे अकॉर्डिंग जो मैं ऐसे मैं आपको बताऊंगा उसे फॉलो करिएगा, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और साथ में काम करना है, एक्यूरेसी देख ही चुके हैं किस तरीके शेयर भागते हैं, इन नंबरों पर नोट कर लीजिए, साथ में काम करिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से शेयर भागते हुए नजर आते हैं, कब भागते हुए नजर आते हैं, कब लेने चाहिए, कब बेचना चाहिए, आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। पोर्टफोलियो बड़ा हो तो साथ में काम करेंगे तो और अच्छी बात है, छोटा भी हो फिर भी एक बार आप मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर शेयर बाजार की। ठीक है, तो शेयर बाजार में आप यहाँ पर देखेंगे तो जी से रिलेटेड दो न्यूज आई है। ठीक है, एक तो मार्केट में गिरावट थी, दूसरी एफपीआई से रिलेटेड न्यूज आई, ओके जी से रिलेटेड न्यूज आई। तो बहुत सारी आज बहुत सारी नेगेटिव न्यूज का इम्पैक्ट पड़ा, जिस वजह से STOCK MARKET नीचे आ गई। अब STOCK MARKET नीचे आ गई, ठीक है, तो कहीं ना कहीं दूसरे स्टॉक्स को भी यहाँ पर इस स्टॉक्स को गिरना ही था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब कल अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो इनके कुछ प्रमोटर है या ओनर है जो भी है, वो यहाँ पर अयोध्या गए हुए थे। वहां से उन्होंने ट्वीट भी किया था, मैंने पढ़ा भी था कि इनकी जो ये डील है जी और जी और सोनी की, वो यहाँ पर टूटती हुई नजर आई है। आप देख सकते हैं फॉल आउट, ओके, मर्जर जो इनका होना था वो यहाँ पर रद्द होता हुआ नजर आया है, जिसकी वजह से एक गिरावट हुई। बट दूसरी न्यूज़ क्या है, दूसरी न्यूज़ ये भी है कि सेबी ने यहाँ पर इंक्वायरी करी है और इन्हें कुछ 1800 टू 1000 करोड़ रुपीस के आसपास का आ, कोई घपला होता हुआ नजर आया है। शायद इस वजह से भी इस शेयर पे एक यहाँ पर प्रॉब्लम आई है और इस शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट लगभग बत्तीस परसेंट की हुई है। क्या शेयर को खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए, वो लेवल मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आप अपना यहाँ पर दिमाग लगाइएगा, मैं अपना दिमाग के हिसाब से आपको बता रहा हूँ, इसलिए बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। कंपनी करती क्या है, कंपनी एक इंडिया लार्जेस्ट टेलीविजन नेटवर्क में यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। आ, आप टीवी देखते हैं तो आपको पता ही होगा Zee Entertainment क्या है, जी के बहुत सारे चैनल आते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है, और अच्छा खासा काम करती हुई दिखाई देती है। अलग अलग लैंग्वेज में आपको यहाँ पर इनके प्रोग्राम्स भी दिखाई देते हुए नजर आएंगे। तो ये हो गया जी। बात करते हैं और चीज़ों की तो आपको समझ में आएगा। स्मॉल कैप कंपनी है, चौदह हजार नौ सौ सत्तावन करोड़ रुपए की कंपनी है। हमारे चैनल का नाम भी I am small cap investor है, तो इसका मतलब क्या है, हम छोटे शेयर से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं। इकसठ का पी है, इंडस्ट्री का भी फिफ्टी सिक्स का है, ना महंगा है ना सस्ता है, थोड़ा महंगा नजर आएगा बट स्टिल पी के बेस पे काम नहीं करते। <clears throat> शेयर तीन सौ रुपये तक गया था जब ये सोनी और जी के मर्जर की न्यूज आई थी, तब ये शेयर तीन सौ रुपये तक गया था और इस शेयर में राकेश झुनझुनवाला सर ने भी उस टाइम ट्रेडिंग करके अच्छे खासे पैसे कुछ ही दिनों में कमा लिए थे, ठीक है ना। तो वो चीज भी आप देख सकते हैं। फिर फेस वैल्यू यहाँ पर आप देखेंगे एक की है, डिविडेंड है नहीं, डेट भी नहीं है, ओके। एक सौ बारह रुपए की यहाँ पर बुक वैल्यू है और शेयर में अच्छी खासी गिरावट वन फिफ्टी सिक्स पर शेयर चल रहा है, ठीक है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कभी शेयर जब आया था अच्छा खासा भागा और आपको पैसे बनाए, और आज वही शेयर आपको यहाँ पर नाक में दम भी करता हुआ नजर आ रहा है, उस चीज को भी ध्यान में रखिए। क्या शेयर को लेना है, बेचना है, सबसे पहली बात तो रिजल्ट आएगी वो देखिएगा, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। कंपनी यहाँ पर अब अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है। यहाँ पर आप देखेंगे चौबीस सौ करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर सेल है, जो कि यहाँ पर अगर मैं देखूं तो हाईएस्ट एवर है पिछले बारह क्वार्टर का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपए का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, ठीक है। हाईएस्ट एवर तो नहीं है बट स्टिल ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा खासा है। मार्जिन भी कंपनी के अच्छे खासे आते हुए दिखाई दिए हैं, ठीक है। ईयरली बेस पे थोड़ा कम है बट क्वार्टरली बेस पे अच्छे है। बट यहाँ पर आप नीचे जैसे ही जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी अदर इनकम में यहाँ पर घाटा करती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से कंपनी के नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा डेंट पड़ता हुआ नजर आया। बीच बीच में नेगेटिव अर्निंग भी कंपनी देती हुई नजर आई है, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें ईयरली कंपनी का प्रॉफिट की, तो यहाँ पर देखिए कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है दस बारह साल में अगर बात करें। और जो ये इस तरीके की मीडियाज कंपनी होती है उनका जो रिवेन्यू होता है वो मोस्टली एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट के बेस पे चलता हुआ नजर आता है, वो आपको पता ही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पिछले बारह क्वार्टर में लगभग लगभग घाटे में ही यहाँ पर नेट प्रॉफिट रहा है।
रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के पास अच्छे खासे रिजर्व्स है, ठीक है। बोरोइंग की बात करें, ना के बराबर यहाँ पर बोरोइंग है। वर्किंग प्रोग्रेस में चौदह करोड़ रुपए है, इन्वेस्टमेंट थर्टी नाइन करोड़, कैश की बात करें पाँच सौ छप्पन करोड़ के आसपास का कैश भी है, ठीक है। तो फंडामेंटल कैसे नजर आते हैं? अच्छे नजर आते हैं। जब फंडामेंटल अच्छे नजर आते हैं तो प्रमोटर्स के पास यहाँ पर स्टिल कम क्यों है, ये एक क्वेश्चन है। दूसरी बात करें एफ आई तो एफ आई की होल्डिंग लगातार 64% से 28% हो गई है, लगभग लगातार घटाते हुए नजर आए हैं। इस पर्टिकुलर क्वार्टर में भी बीच में जहां पर बढ़ते हुए नजर आते हैं वहां पर आप देखोगे 7% के आसपास की होल्डिंग कम कर ली है। डीआईएस की बात करें, डीआईएस लगातार यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ा रही है, 12 से 43 तक पहुंच गई है, बट स्टिल कहीं ना कहीं कंपनी में कुछ फ्रॉड, कभी मर्जर का टूटना, कभी नेगेटिविटी, तो ये सब चीज़ यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको बताता है कि शेयर से दूर रहना है। और रिटेल इन्वेस्टर को तो खासकर दूर रहना है, उन्हें तेजी में तेजी करने में बड़ा मजा आता है और जब गिरावट होती है तो उन्हें डर लग जाता है, तो वो भी चीज़ें हमें देखना है। इसलिए अच्छे शेयरों में रहोगे तो पैसे आपके बनेंगे। प्लूटस ने इसी पर्टिकुलर क्वार्टर में यहाँ पर शेयर खरीदे हैं, ठीक है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न थोड़ा सा खराब होता हुआ नजर आया क्योंकि एफ आई यहाँ पर लगातार बेचते हुए नजर आए हैं। डी आई ने बेशक से खरीदा है बट स्टिल थोड़ा सा नेगेटिविटी है और डी आई भी थोड़े से यहाँ पर इधर उधर के होंगे, इस चीज को यह थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इकतीस अगस्त 2023 को H D F C mutual fund ने भी यहाँ पर शेयर खरीदे। तो फंडामेंटली तो कंपनी ठीक नजर आ रही है और लगता है कि आने वाले 2-3 क्वार्टर मार्च के बाद यहाँ पर रिजल्ट भी कंपनी के अच्छे आते हुए दिखाई दे सकते हैं और अच्छा खासा कंपनी काम करती हुई नजर आ सकती है। तो अपॉर्चुनिटी उस टाइम यहाँ पर बन सकती है लगभग एक आध क्वार्टर बाद। बट अभी यहाँ पर चार्ट क्या कह रहा है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें, लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के वीडियो मिले और यहाँ पर वीडियोस देख के चीज़ों को सीखे, यहाँ पर समझे, तब आपको समझ में आएगी। बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड। यहाँ पर देखिए एक तेजी होती हुई दिखाई दी थी, आपको पता ही है शेयर यहाँ पर यहाँ पर लगभग 370 तक गया था। राकेश झुनझुनवाला सर ने भी यहाँ पर पैसे बनाए थे, डील से रिलेटेड न्यूज आई थी, फिर वो अटकी रही और लगभग एक डेढ़ साल से इसी यही न्यूज आती हुई दिखाई दे रही है। और आज जब डील खत्म हो गई है, जब SEBI का यहाँ पर कुछ रिलेटेड इशू हुए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट होती हुई दिखाई दी। शेयर अच्छा खासा गैप डाउन के साथ खुल के नीचे आता हुआ दिखाई दिया और जो इसके सपोर्ट थे ना, सपोर्ट को भी यहाँ पर ब्रेक कर दिया है, इसे ब्रेक अवे गैप भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीजें अच्छी नहीं है। टेक्निकल क्या बता रहे हैं, टेक्निकल बता रहे हैं 136 तक रुक गया, ठीक है। अदरवाइज 115 और 115 गया, अगर कंपनी की अर्निंग ठीक नहीं आती, ठीक है, तो ये शेयर और नीचे आ सकता है और, और अच्छे खासे तरीके से गिरता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। बट मुझे क्या लगता है, मुझे लगता है कि ये शेयर लगभग 112 रुपए तक आता हुआ आपको कुछ दिनों में दिख जाएगा। उस टाइम आप एक दो चार रुपए का रिस्क लेके तब एक बार सोच सकते हो, ठीक है। स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। कंपनी जैसे कि मुझे यहाँ पर नजर आता है, अगर ये सब चीज हट जाती है, कोई SEBI की इंक्वायरी नहीं होती, आ, सब कुछ पॉजिटिव नजर आता है, ठीक है। डी, डील बेशक से ले ऑफ हो गई है, डील खत्म हो गई है, उससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट दिसंबर के बाद ठीक है, दिसंबर के बाद जो ये क्वार्टर है तीन महीने का, ये निकलने के बाद मुझे लगता है एक बाइंग दोबारा से आ सकती है और ये शेयर को 277 की तरफ यहाँ पर लेके जाती हुई दिखाई दे सकती है। लॉन्ग टर्म के व्यू से यहाँ पर लॉन्ग टर्म की जब मैं बात करूँ तो अपॉर्चुनिटी दिखाई देती है, बट स्टिल जैसे कि यहाँ पर जब नेगेटिव न्यूज़ आती है, केवल न्यूज़ के बेस पे ही शेयर चलता है, तो ऐसे टाइम में जो मेरी फिलॉसफी है, मैं यहाँ पर ऐसे शेयरों में इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करता। मैं उन शेयरों में पैसे लगाना पसंद करता हूँ जहाँ पर फंडामेंटल अट्रैक्टिव हो, ठीक है, ताकि आपको जो पैसे है, ठीक है ना, कम टाइम में बनते हुए नजर आए। आप देख रहे हो ना कि कुछ दिनों में इतने में ये सत्तानवे पे बताया था तीन सौ हो गया, ये बताया था इतना हो गया, ये बताया था इतना हो गया। तो वो क्यों हो रहा है? वो इसलिए ही हो रहा है क्योंकि <clears throat> हम सबसे पहले फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में गिर जाए तो कोई बात नहीं, दूसरा अच्छे शेयरों टेक्निकल सेटअप अच्छा है, ठीक है, और यहाँ पर ना तो फंडामेंटल अभी ठीक दिखाई दे रहे हैं, ना सेटअप अच्छा दिखाई दे रहा है, नेगेटिव न्यूज़ है, सब चीज़ है, ठीक है। तो जो अटके हुए हैं तो वो अटके तो यहाँ पर 2017 से भी है, ठीक है, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं इसलिए रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। एक छोटे ऐसी जगह पर एंट्री जहाँ पर आपकी रिस्क दो रुपए की हो और आपको दस रुपए का प्रॉफिट हो रहा हो, ऐसी जगह पर एंट्री। और यही चीज़ हम यहाँ पर अपने कोर्स में भी सिखाते हैं, प्लस में हम हमारे साथ जो काम करते हैं वो उन्हें भी बताते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मुझे नहीं लगता इस शेयर में कुछ बचा है, स्टिल आप देख सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, बट यहाँ पर शेयर अभी फिलहाल के लिए नेगेटिव है और जो ये गैप डाउन हुआ है, ठीक है, ये चीज़ मुझे बता रही है कि और नीचे जा रहा है। So thank you so much, God bless.